पहलवानों के यौन शोषण के आरोपों से घिरे BJP सांसद Brijbhushan Sharan Singh ने आज रैली के बहाने अपनी ताकत का प्रदर्शन किया, जिसमें कई जिलों के समर्थक और BJP कार्यकर्ता शामिल हुए। रैली का आयोजन केंद्र की Modi Sarkar के नौ साल पूरे होने के मौके पर किया गया। बृजभूषण की इस रैली से BJP की नीयत पर सवाल उठ रहे हैं। देखते हैं ये रिपोर्ट।
Modi Sarkar का बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ के नारे पर सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि पहलवान बेटियों को इंसाफ के लिए लंबी लड़ाई लड़नी पड़ रही है। BJP सांसद Brijbhushan Sharan Singh पर महिला पहलवानों के यौन शोषण का आरोप है। खिलाड़ी इंतजार में है कि कब बृजभूषण की गिरफ्तारी होगी, लेकिन आज Brijbhushan Sharan Singh ने बड़ी रैली की। इस रैली में BJP के कई नेताओं, कार्यकर्ताओं और समर्थकों ने हिस्सा लिया, जहां बृजभूषण ने अपनी कविता के जरिए पहलवानों के यौन शोषण के आरोपों को फिर खारिज किया है। Modi Sarkar के 9 साल पूरा होने के उपलक्ष्य में बालपुर के Raghuraj Sharan Singh महाविद्यालय परिसर में आयोजित रैली में Brijbhushan Sharan Singh ने शक्ति प्रदर्शन में कोई कसर नहीं छोड़ी। जिले के कोने-कोने से कार्यकर्ताओं और समर्थकों को बुलाया गया था। गोंडा के अलावा बहराइच और बलरामपुर जिले से भी समर्थक जनसभा में पहुंचे थे। इस रैली में मुख्य अतिथि के रूप में मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव पहुंचे। उनके साथ ही तरबगंज विधायक प्रेम नारायण पांडे, कटरा बाजार विधायक बावन सिंह, पयागपुर विधायक सुभाष त्रिपाठी, कर्नेलगंज विधायक अजय सिंह, एमएलसी अवधेश कुमार सिंह, जिला प्रभारी अवनीश सिंह, जिला अध्यक्ष अमर किशोर कश्यप सहित कई ब्लॉक प्रमुख, जिला पंचायत सदस्य सहित तमाम जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। इस रैली से जो तस्वीरें आ रही हैं उससे साफ है कि बृजभूषण पर लगे आरोपों का उस पर कोई असर नहीं है। Brijbhushan Sharan Singh ने ये रैली ऐसे मौके पर की है जब शनिवार को पहलवानों ने सोनीपत खाप पंचायत में साफ-साफ कह दिया है कि अगर 15 जून तक बृजभूषण को गिरफ्तार नहीं किया गया तो 16 या 17 जून को बड़ा फैसला लेकर तमाम संगठनों के साथ फिर से आंदोलन करेंगे। इसके बाद प्रदर्शन भी दोबारा शुरू किया जाएगा। आपको बता दें कि BJP Brijbhushan Sharan Singh के मामले में काफी सावधानी बरत रही है। दरअसल बृजभूषण का प्रभाव न केवल गोंडा बल्कि बहराइच, बलरामपुर और श्रावस्ती सहित पड़ोसी जिलों में भी काफी ज्यादा है। ऐसे में BJP उन्हें दरकिनार करने का जोखिम नहीं उठाना चाहती है। db live ki report.